नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज स्टार्ट की है, जिसके काफी सारे पार्ट्स हो चुके हैं। इसमें मैं, मैं अभी जो चल रहा है वो ग्रहों के कारक चल रहा है। इससे पहले मैं सूर्य और चंद्रमा के कारक बता चुका हूँ कि ग्रह जो हैं उनके कारक क्या होते हैं, उन ग्रहों से क्या-क्या चीजें हम लोग देखते हैं, वो याद होना बहुत जरूरी है क्योंकि प्रेडिक्शन के टाइम में यही चीज देखी जाती है। जब किसी चीज की हम लोग बात करते हैं तो हमको ये देखना चाहिए कि ये चीज किस चीज की कारक है। अगर हम स्वास्थ्य की बात करते हैं या हम आत्मिक शक्ति की बात करते हैं, हम सेल्फ कॉन्फिडेंस की बात करते हैं, तो हमें मालूम होना चाहिए कि सेल्फ कॉन्फिडेंस किस चीज का कारक है, कौन सा ग्रह है जो सेल्फ कॉन्फिडेंस देता है, या कौन सा ग्रह है जो मन की शांति देता है, या कौन सा ग्रह है जो हमारा संतान देता है, या कौन सा ग्रह है जो हमें धन देता है। जब तक हमें ये नहीं मालूम होगा तब तक हम ठीक से प्रेडिक्शन नहीं कर पाएंगे। तो सूर्य और चंद्रमा के मैं आपको बता चुका हूं। आज हम लोग करते हैं मंगल के। तो ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए मैं आपको प्रेजेंटेशन दिखा देता हूं कि मंगल के क्या-क्या, मंगल ग्रह के क्या-क्या कारक होते हैं और कैसे हम लोगों को उनको देखना है और उनका मतलब क्या है। देखिए, मंगल के कारक ये दिखाए गए हैं। जो ये दिखाए गए हैं, आप ये मत सोचिए कि सिर्फ इतने ही कारक हैं। अगर आप उत्तर कालामृत किताब लेंगे, उत्तर कालामृत किताब लेंगे तो उसमें आपको मंगल के कारक या किसी ग्रहों के कारक बहुत मिलेंगे। और सबसे बढ़िया किताब है किसी भी ग्रह के कारक देखने के लिए, किसी ग्रह के कारक कौन-कौन होते हैं उसको देखने के लिए वो सबसे बढ़िया बुक है उत्तर कालामृत। वो आप ले सकते हैं, जो कालिदास जी द्वारा रचित है उसको ले सकते हैं। और जगन्नाथ भसीन जी ने इनको लिखा हुआ है, उसको व्याख्या करी है उसकी, तो उसको आप ले लीजिए। उसके अंदर आपको सभी ग्रहों के कारक बड़े अच्छे ढंग से मिल जाते हैं। लेकिन उसी के अंदर से मैं आपको बता रहा हूं जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, जो आगे परीक्षण में इस्तेमाल होते हैं आज की डेट में, वो क्योंकि उसमें जो दिए हुए हैं वो तो देशकाल उस जमाने के हिसाब से दे रखे हैं, जब शास्त्र बने थे, जब ऋषि मुनि थे, उस समय जो बहुत सारी चीजें हुआ करती थी, आज वो चीजें नहीं हुआ करती हैं। इसलिए कुछ चीजें जो है वो हट जाती हैं और कुछ चीजों को हमने इसमें लिया है। ये हम लोग जानते हैं कि मंगल पराक्रम का कारक है, मंगल सत्व का कारक है, मंगल बल का कारक है। यानी मंगल से ही हम पराक्रम देखते हैं। अगर किसी का मंगल बली हो तो ऐसा आदमी बहुत करेजियस होता है, पराक्रमी होता है, शूरवीर होता है। मंगल बल का कारक है, ऐसा आदमी बली होगा अगर उसका मंगल अच्छा है, मंगल अच्छे भाव में प्लेस्ड है, अच्छे ग्रहों से त्रस्त है, तो मंगल अच्छा होगा। और मंगल अच्छा कैसे होगा या मंगल बुरा कैसे होगा, वो सब चीज तो हम आगे जब चलेंगे ग्रहों के बारे में, भावेश के बारे में और कारक के बारे में, तब हम लोग पढ़ेंगे। अभी इतना समझिए कि मंगल अगर अच्छे भाव में हो, अच्छे ग्रहों की दृष्टि उसके ऊपर हो और मंगल बलवान हो, तो उस केस में आदमी बहुत पराक्रमी होता है, बलशाली होता है। मंगल लड़ाई झगड़े भी करवाता है। मंगल की दशा हो तो लड़ाई झगड़े होना निश्चित है, लड़ाई झगड़े जरूर होते हैं मंगल की दशा में। अगर किसी की मंगल की दशा चल रही है तो लड़ाई झगड़े होने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं। मसल्स का कारक मंगल है।
यानी अगर किसी की मंगल अच्छा है तो मसल्स उसकी अच्छी होंगी। मसल्स का कारक भी मंगल को ही माना गया है, मज्जा का कारक जिसे बोलते हैं मंगल को ही माना गया है। हिंसा का कारक भी मंगल को ही माना गया है। अगर मंगल किसी का बहुत कमजोर हो तो ऐसा आदमी बहुत दुस्साहसी होता है और अक्सर ऐसे आदमी मिलिटेंट्स मिलिटेंट्स बन जाते हैं। आपने देखा होगा कि मिलिटेंट्स वगैरह होते हैं, वो क्रोध उनका या उनकी जो उत्तेजना है या उनकी जो कट्टरता है, वो सब चीजें मंगल की वजह से होती हैं और मंगल उन लोगों का बड़ा वीक होता है। तो ऐसे में आदमी बड़ा दुस्साहसी हो जाता है और वो ऐसे कार्य करने लगता है जो अनैतिक हों और जो अच्छे ना हों। आतंकवाद का कारक मंगल है, बिल्कुल ठीक है। दुर्घटना का कारक भी मंगल है। मंगल से दुर्घटनाएं भी जितनी होती हैं मंगल से देखी जाती हैं। अगर कहीं भी कोई दुर्घटना होगी तो मंगल का कुछ ना कुछ इन्वॉल्वमेंट तो होगा, मंगल का कोई ना कोई इन्वॉल्वमेंट होगा। लग्नेश से इन्वॉल्वमेंट हो, भाग्य से इन्वॉल्वमेंट हो, मंगलेश का कहीं ना कहीं कोई इन्वॉल्वमेंट जरूर होगा जब भी दुर्घटना होगी, क्योंकि मंगल इसका कारक है। आगजनी का कारक मंगल है। भाई बहन का सुख वो भी मंगल से देखते हैं, क्योंकि मंगल इनका कारक भी है। मंगल तीसरे भाव का कारक होता है कालपुरुषी कुंडली में, और तीसरा भाव जो होता है वो सहोदर का भाव होता है, छोटे भाई बहनों का भाव होता है, इसलिए छोटे भाई बहनों का कारक भी मंगल होता है। अगर मंगल आपका अच्छा है तो आपके छोटे भाई बहनों से आपको प्यार मिलेगा, प्रेम मिलेगा, संतोष मिलेगा, आदर मिलेगा। और अगर अच्छा नहीं है तो या तो आपके छोटे भाई बहन नहीं है, या आपके छोटे भाई बहन हैं तो आपकी उनसे इतनी बनती नहीं। भूमि का कारक मंगल है। भूमि का कारक क्योंकि मंगल को भूमिपुत्र भी कहा गया है, तो मंगल को भूमि कारक ही बोलते हैं। अगर आप कोई फ्लैट खरीदते हैं या कोई चीज अच्छी खरीदते हैं तो उसके लिए मंगल देखा जाता है। लैंड सेल परचेज हो, जमीन खरीदना या बेचना हो तो, तो शनि देखते हैं। लेकिन अगर कोई फ्लैट लेना हो या बिल्डिंग, कोई कंस्ट्रक्टेड फ्लैट लेना हो या कंस्ट्रक्टेड हाउस लेना हो तो उसके लिए मंगल को देखा जाता है। चोट का कारक ही मंगल है। मंगल की दशा अगर बचपन में हो तो ऐसे बच्चे को चोट लगती रहती है, चोट फट लगती रहती है। तो मंगल की दशा जब हो तो लड़ाई झगड़े से और चोट फट से थोड़ा बचना चाहिए, एडवेंचरस काम नहीं करने चाहिए, आदमी को साधारण रूप से चलना चाहिए। सेनापति मंगल होता है। मंगल का ये तो बताया ही है कि जितने भी ग्रह हैं उनका मंत्रिमंडल होता है, तो मंगल को सेनापति का दर्जा प्राप्त है। और सेनापति का काम होता है बात मानना, सिर्फ बात मानना, ऑर्डर इज ऑर्डर. राजा ने जो कहा उसको मानना, फिर वो ये नहीं देखता कि वो अच्छा है या बुरा है, वही मंगल का काम है। मंगल को अगर किसी ने काम दे दिया या मंगल को जो काम अलॉट हो गया कुंडली में, वो उसको फोर्स के साथ करेगा, उसके अंदर वो कोताही नहीं बरतेगा। जिस भी भाव का काम उसको दिया हो उस भाव के फल को वो फोर्स के साथ देगा। अंग का कटना, का भी बारे में मंगल से ही देखा जाता है, क्योंकि चोट फैट का कारक मंगल है, सर्जरी का कारक मंगल होता है, शत्रु पे विजय का, क्योंकि सेनापति है तो शत्रु पे विजय अगर मंगल अच्छा हो तो ऐसे इंसान की शत्रु पे विजय होती है। आप शत्रु का मतलब सिर्फ यही नहीं कि लड़ाई झगड़ा जो हो रहा है या तीर कमान चल रहे हैं तभी शत्रु हो रहे हैं। शत्रु आपके जनरल जो आपसे नहीं आपको पसंद करते हैं वो भी आपके शत्रु हो सकते हैं। तो ऐसे लोगों पे विजय आपकी अगर आपका मंगल अच्छा हो तो अवश्य होती है। जंगली जानवरों का प्रबंधक, क्योंकि जंगली जानवरों को अपने वश में करने के लिए आदमी के अंदर मसल पावर की भी बहुत जरूरत पड़ती है, पराक्रम की बहुत जरूरत पड़ती है। जंगली जानवरों को ऐसे ही कोई नहीं कर सकता उनको वश में, तो इसलिए जंगली जानवरों का जो प्रबंधक होता है, जो मैनेजर होता है या जंगली जानवरों को जो पकड़ने वाला होता है, उन लोगों को भी हम मंगल से ही देखते हैं। शस्त्र का धारण करना मंगल से है, क्योंकि सेनापति है तो मंगल से ही शस्त्र का धारण करना देखते हैं। युद्ध भी मंगल से देखते हैं, क्योंकि सेनापति है तो जितने भी युद्ध होते हैं उनको भी मंगल से ही दिखा जाता है। अगर किसी का मंगल मजबूत है, मंगल बली है, अच्छे भाव में बैठा है, अच्छे भाव ग्रहों से ग्रस्त है, तो युद्ध में विजय होती है। अगर किसी का मंगल बहुत कमजोर है, कमजोर भावों में बैठा है, छह आठ बारह भावों में बैठा है और पाप ग्रहों से पीड़ित है, तो ऐसे इंसान की युद्ध में हार भी होती है। उद्वेगता का कारक भी है। उद्वेगता का मतलब पेशेंस का कारक जिसे कहते हैं। मंगल जिनका थोड़ा कमजोर हो, बहुत इंपेशेंट होते हैं वो लोग, मतलब कोई चीज को सहन नहीं कर पाते, फटाफट उनको चाहिए कि यार बस जल्दी से जैसे मर्जी कर दो, बहुत इंपेशेंट होते हैं वो। कहीं भी किसी लाइन में उनको लगना हो तो बड़े इंपेशेंट महसूस करेंगे, अपने आप को बहुत इंपेशेंट दिखाएंगे कि यार लाइन में क्यों लग गया मैं आके, मतलब अनुशासन में काम ना करने की प्रवृत्ति सी बन जाती है उनकी अगर मंगल बहुत कमजोर हो, बहुत ही इंपेशेंट हो जाते हैं। और उसके विपरीत अगर मंगल बहुत बलशाली हो तो ऐसा आदमी के अंदर पेशेंस बहुत अच्छी हो। लाल रंग की चाह, लाल रंग मंगल का फेवरेट कलर है। अगर मंगल किसी का अच्छा है तो ऐसे आदमी को लाल रंग के कपड़े पहनने में बड़ा अच्छा लगता है। राज्य सेवा, राज्य सेवा कैसे? क्योंकि बताया कि मंत्रिमंडल में सेनापति का दर्जा मंगल को प्राप्त है, तो राज्य सेवा का काम होता है इसका। राज्य सेवा मतलब पहले तो राजाओं के जमाने की बात होती थी जब शास्त्र लिखे गए थे, आज की डेट में तो वो सब चीजें नहीं है, लेकिन फिर भी राज्य मान सकते हैं आप सरकार को, गवर्नमेंट चल रही है हमारी, गवर्नमेंट की सेवा, या आप ये मान सकते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं तो जो ऑर्गेनाइजेशन हमारी है उसको भी राज्य मान सकते हैं कि भाई ये भी एक राज्य है, इसकी सेवा करना, ऑर्गेनाइजेशन की सेवा करना, ऑर्गेनाइजेशन में अच्छे से अच्छा काम करना, वो सब मंगल से देखा जाता है। तो आशा करता हूँ आपको मंगल से देखे हुए सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। और इसके साथ मैं आपको सूचना देना भी चाहता हूँ कि हम लोग astrology एजुकेशन का नया बैच स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें astrology बेसिक से लेकर एडवांस तक पूरी पढ़ाएंगे। उसके अलावा कुंडली प्रैक्टिस की क्लासेस भी हम लोग करते हैं। जो लोग भी इंटरेस्टेड हो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नमस्कार।